Hello everyone, welcome to Learning Highway. मैं विजय कुमार आपका स्वागत करता हूं और आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं उद्योग आधार के बारे में, यानी कि ये क्या होता है और MSME Registration क्या होता है। साथ ही साथ मैं आपको दिखाऊंगा एक एक्चुअल उद्योग आधार सर्टिफिकेट और आपके साथ शेयर करूंगा पूरी रजिस्ट्रेशन की डिटेल। तो चलिए बने रहिए मेरे साथ, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं रजिस्ट्रेशन का पूरा प्रोसेस। और मैं आपको लेके चलता हूं अपने लैपटॉप पे, जहां मैं आपको दिखाने वाला हूं वो वेबसाइट जहां आपको उद्योग आधार के लिए रजिस्टर करना है। तो आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स, इस समय मेरी स्क्रीन पर भारत सरकार के सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग जो उद्यम मंत्रालय की वेबसाइट खुली है, जिसे इंग्लिश में कहते हैं ministry of micro small and medium enterprises. इस वेबसाइट पर आपको जाके अपना रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करना है और उस रजिस्ट्रेशन के बाद आपको मिलता है उद्योग आधार नंबर और उसका सर्टिफिकेट। तो वो रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, चलिए स्क्रॉल करके इसमें आपको नीचे जाना है। इस पेज पर ही आपको दिखेगा Udhyog Aadhaar Registration फॉर्म, जहां आपको रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करना है और अपना MSME रजिस्टर करना है। तो फ्रेंड्स, उद्योग आधार नंबर आपको मिलता है जब आप अपनी firm, अपनी कंपनी को एज ए MSME रजिस्टर करते हैं और रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो सर्टिफिकेट आपको दिया जाता है उसमें जो नंबर आपको एलोकेट होता है उसको बोलते हैं उद्योग आधार नंबर और उद्योग आधार सर्टिफिकेट। तो ये सर्टिफिकेट पाने के लिए यहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करना है। आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना है और उसके बाद अपना नाम, क्योंकि आप एंटरप्रेन्योर हैं, यानी कि जो एंटरप्रेन्योर होगा उसका यहाँ नाम आएगा। और यहाँ से आपको वेरिफिकेशन करने के बाद बाकी डिटेल डालनी है। वो डिटेल आप क्या-क्या डालनी है वो आपको लेफ्ट साइड पे कुछ इंफॉर्मेशन दे रखी है। जैसा कि आप देख रहे होंगे, ओटीपी को वेरिफिकेशन करने के बाद आपको यहाँ कुछ इंफॉर्मेशन और देनी होती है, जिसमें कि है सोशल कैटेगरी। आप सेलेक्ट करते हैं सोशल कैटेगरी जनरल, जिसमें आती है शेड्यूल्ड कास्ट, शेड्यूल्ड ट्राइब और ओबीसी कैटेगरीज। तो ये आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी होती है। जेंडर, जो कि एप्लीकेंट का जेंडर होगा, फिजिकली हैंडीकैप्ड कैटेगरी है या नहीं है, नेम ऑफ बिजनेस आपको यहाँ बताना है, टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आपको बताना है, पैन कार्ड का नंबर आपको देना होगा, लोकेशन ऑफ प्लांट जो है आपको वो बताना होगा, ऑफिशियल एड्रेस आपको बताना होगा, डेट ऑफ कमेंसमेंट क्या था आपके एंटरप्राइज का, जो आपकी कंपनी है, firm है, उसका डेट ऑफ कमेंसमेंट क्या है वो आपको यहाँ बताना होगा।
इसके बाद प्रीवियस रजिस्ट्रेशन कोई अगर है आपका तो उसकी डिटेल आपको यहाँ बतानी होगी। बैंक की डिटेल आपको यहाँ देनी होती है जो कि मस्ट है, और साथ ही साथ आपको बताना होता है अपनी मेजर एक्टिविटी, जिसमें आप बताते हैं कि आप मैन्युफैक्चरिंग करने वाली कंपनी है या आप सर्विस देते हैं। तो ये आपको अपनी मेजर अपनी एक्टिविटी बतानी होती है। उसके बाद आप सेलेक्ट करते हैं एनआईसी कोड, जो कि होते हैं नेशनल इंडस्ट्री क्लासिफिकेशन। ये वो कोड होते हैं फ्रेंड्स जो कि आपके प्रोडक्ट और आपकी मैन्युफैक्चरिंग या सर्विस की कैटेगरी को इंडिकेट करते हैं, और जिससे आपका कंपनी का वर्क, जो आपका प्रोडक्ट और मैन्युफैक्चरिंग का जो डोमेन है वो डिसाइड होता है। इसको बताने के बाद आप ये बताते हैं कि कितने लोगों को आपने अपने यहाँ एम्प्लॉय कर रखा है, वो आपको यहाँ बताना होता है। इन्वेस्टमेंट कितना किया है आपने प्लांट एंड मशीनरी में, इक्विपमेंट में, वो आपको बताना होता है। साथ ही साथ अगर आपका जो एरिया है जहाँ आपका प्लांट है वहाँ पे अगर एक से ज़्यादा डीआईसी होते हैं, जो कि डिस्ट्रिक्ट ऑफ इंडस्ट्रियल जो आपका जो एरिया है जिसमें आपका प्लांट आता है, वो जो ऑफिसेस हैं वो आपको सेलेक्ट करने होते हैं। ये आपको तभी करने होते हैं अगर उस एरिया में एक से ज़्यादा डीआईसी हैं, और आपको इस फॉर्म को सबमिट करना होता है और आपको ओटीपी के साथ इसको लिंक करके आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट करना होता है। कैप्चा आपको यहाँ बताना होगा और आपका Udhyog Aadhaar Registration कंप्लीट हो जाता है। और आपको इसका Udhyog Aadhaar जो सर्टिफिकेट है उसमें आपको मिल जाता है, उसमें आपका नंबर होता है Udhyog Aadhaar number. चलिए मैं आपको दिखाता हूँ एक एक्चुअल Udhyog Aadhaar सर्टिफिकेट जिसमें आप देख पाएंगे कि कैसा होता है ये। तो इस समय मेरी स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे एक MSME का सर्टिफिकेट, जिसमें इस तरह से आपको एक नंबर दिया जाता है। जैसे कि मेरे सामने रेड कलर में एक नंबर बताया गया है, यहाँ पर आपका पूरा डिटेल बताया होता है। ये सर्टिफिकेट MSME आपको अगर आप कहीं भी कोई स्कीम में पार्टिसिपेट करते हैं, कोई बिडिंग करते हैं गवर्नमेंट में, तो आपको इस सर्टिफिकेट को वहाँ लगाना होता है, या आप कोई स्कीम का बेनिफिट लेते हैं तो भी आपको ये सर्टिफिकेट वहाँ काम आता है। तो फ्रेंड्स ये सिंपल सा प्रोसेस है जो कि आप खुद कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी कंसल्टेंट के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको सर्टिफिकेट कर आप खुद रजिस्टर करके सर्टिफिकेट को पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये रहा सिंपल सा तरीका जिसमें आप रजिस्टर कर सकते हैं और MSME का सर्टिफिकेट पा सकते हैं। और साथ ही साथ मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं इस वेब पेज का यूआरएल, जो कि आप डिस्क्रिप्शन में इसको क्लिक करके डायरेक्टली उस वेब पेज पे जाके रजिस्ट्रेशन को स्टार्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मुझे लगता है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप इसे दूसरों तक शेयर कीजिए और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।